लोकतंत्र में कहा जाता है कि हर एक वोट की अहमियत होती है, हर एक वोट को काउंट किया जाता है और आज जब लोकसभा चुनाव के नतीजे आ रहे हैं तो इसकी एक मिसाल भी हमें मुंबई में देखने मिली। मुंबई की नॉर्थ वेस्ट सीट पर एक वोट की वजह से पूरा गेम ही पलट गया। हालांकि बाद में वो एकनाथ शिंदे के रविंद्र वायकर की जीत हुई, लेकिन एक वक्त ऐसा आया था जहां पर ईवीएम के वोट्स खत्म हो गए और वहां पर Uddhav Thackarey के अमोल कीर्तिकर जो है वो एक वोट से आगे चल रहे थे। ये उस वक्त की तस्वीर है, इलेक्शन कमीशन के, अ, वेबसाइट से ली गई ये तस्वीर है। यहाँ पर हम देख सकते हैं कि, अ, लगभग कुछ वक्त पहले इस तरह के हालात बने हुए थे। यहाँ पर अमोल कीर्तिकर जो है वो चार लाख इक्यावन हजार पचानवे वोटों के साथ आगे चल रहे थे। वहीं रविंद्र वायकर जो है वो चार लाख इक्यावन हजार चौरानवे वोटों के साथ दूसरे नंबर पे थे। यहाँ आप देख सकते हैं कि एक सीट का ही अंतर था। अ, बैलेट बॉक्स, अ, माफ करिए, जो ईवीएम मशीन थे उस ईवीएम मशीन की जब काउंटिंग खत्म हुई तो इस तरह का नज़ारा हमें देखने मिला। उसके बाद जो बैलेट बॉक्स के जो वोट थे उन्हें काउंट किया गया और उसके बाद इस वक्त का जो नज़ारा हमें यहाँ पर देखने मिल रहा है कि महज 48 वोटों से रविंद्र वायकर जो है जीत गए हैं। अ, पहले चार लाख इक्यावन हजार पचानवे वोट अमोल कीर्तिकर को मिले थे और वो नंबर वन पे थे और एक वोटों से वो आगे चल रहे थे। लेकिन जब बैलेट बॉक्स की रिकाउंटिंग की गई तो रिकाउंटिंग के बाद रविंद्र वायकर जो है वो महज 48 वोटों से जीत चुके हैं। यहाँ आप देख सकते हैं कि रविंद्र वायकर को, अ, रिकाउंटिंग के बाद चार लाख बावन हजार छह सौ चौवालीस वोटें मिल चुकी हैं। वहीं, अ, अमोल कीर्तिकर जो है उन्हें चार लाख बावन हजार पाँच सौ छियानवे वोट मिले हैं। तो ये अपने आप में एक मिसाल है क्योंकि, अ, लोकतंत्र में हर एक वोट काउंट किया जाता है और यहाँ पर ये कांटे की टक्कर थी और यहाँ पर जब ईवीएम मशीन के वोट काउंटिंग करना खत्म हुआ तो वहां पर सिर्फ और सिर्फ एक वोट से अमोल कीर्तिकर आगे थे। ये एक वोट से आगे होना ये बताता है कि जो लोकतंत्र है उसमें हर एक वोट मायने रखता है और एक वोट जो है किसी को जिता सकता है और किसी को हरा सकता है।